बिग बोस 15 के वीकेंड के वार एपिसोड में सलमन घरवालों से कहते हैं उस सदस्य का नाम बताने के लिए जिनके रास्ते में वे काटे बिछाना चाहते हैं और उन्हें फिनाले में नहीं देखना चाहेंगे ज़र शमीता सबसे पहले आती है और कहती है मैं तेजस्वी के रास्ते में काटे बिछाना चाहूंगी क्योंकि उसे हमेशा ऐसा लगता है कि वही सही है और बाकी सब गलत फिर अभी जीत बिचुकले आके भी तेजस्वी का नाम लेते हैं और कहते हैं कि पता नहीं क्यों बिना वज़े वो मेरे मुद्दे उठा रही है ये सुनके तेजस्वी और करन हसते हैं फिर निशान देवलीना के रास्ते में काटे बिछाना चाहेंगे क्योंकि उनके हिसाब से देवलीना डबल स्टैंडर्स रखती है वही प्रतिक करन की तस्वीर उठा के कहते हैं कि मुझे लगता है ये विनर बन सकते हैं लेकिन विनर तो एक ही बनेगा मैं और इसलिए करन को रास्ते से हटाना चाहूँगा फिर तेजस्वी को लगता है कि प्रतिक के मुद्दे सिर्फ उनके कारन होते हैं इसलिए वे प्रतिक के रास्ते में काटे बिछाना चाहेंगी फिर रश्मी देशाया के गुंगान करती है देवोलीना के ये कहते हुए कि वे बहुती बद्तमीज, बद्दिमाग, बेवकूफ और इंसिक्योर है जिस पर देवो भी कहती है कि क्या आप खुद की तारिफ कर रही है ये टास्क खत्म होते ही सलमान खान अनूंस करते हैं डबल एविक्शन और सभी घर वालों को जोर का जटका देते हुए घर से एविक करते हैं राजीव और रितेश को जी हाँ विवर्स जहां राजीव की वेजे से पिछले दो वीकेंड से एविक्शन रुका हुआ था वही अभी जीद को सेव करते हुए राजीव और रितेश हो चुके हैं गर से बेघर